नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मयूर, स्वागत है आपका Filmy Mayur पे। आज हम बात करने वाले हैं फिल्मों के बारे में। वैसे तो रोज हम फिल्मों के बारे में ही बात करते हैं, लेकिन वो अलग अलग फिल्में होती है। आज तो सिर्फ फिल्मों के बारे में बात करेंगे।
अरे कहना क्या चाहते हो?
हम ये कहना चाहते हैं तो देखो, हम सब फिल्में देखते हैं, उसका देखने का रीजन क्या है, इसके पीछे का रीजन क्या है, फिल्में जो होती है वो और किन किन कारणों के लिए बनती है, उसके बारे में थोड़ा सा हम शॉर्ट में बात करेंगे। लेकिन उसके लिए आपको ये वीडियो एंड तक देखनी पड़ेगी, तो प्लीज यारो इस वीडियो को आप एंड तक देखिए और अगर अच्छा लगे तो मेरे इस वीडियो को लाइक भी कीजिए। तो चलो शुरू करते हैं। तो देखो भैया, जब फिल्मों का आविष्कार हुआ तो उसका रीजन क्या था? उसका रीजन एक ही था कि लोगों को एंटरटेन करना है, मतलब entertainment के लिए फिल्में बनाई जाने लगी। आगे जाके फिल्मों के अंदर अलग अलग जॉनर्स आ गए, यानी हॉरर, फिर कॉमेडी, कुछ सीरियस, कुछ म्यूजिकल, ऐसे कई सारे जॉनर्स ऐड हो गए। लेकिन जब लोग फिल्मों को entertainment के लिए देखने लगे तो कुछ लोगों ने इसको नोटिस किया कि यार फिल्मों के जरिए हम कुछ और भी कर सकते हैं। दूसरा कारण बन गया फिल्में बनने का, और वो है सोशल अवेयरनेस। हम जिस भी सोसाइटी में रहते हैं वहां पे कई सारे जो एक्टिविटीज है वो बुरी होती है, कई सारे जो लोग हैं वो भी बुरे होते हैं, एक्टिविटीज बुरी होती है। इनसे लोगों को अवेयर करना ये गवर्नमेंट का भी काम है, कुछ सोशल वर्कर्स का भी काम है। लेकिन लोगों का फिल्मों के प्रति जो क्रेज है वो कुछ लोगों ने नोटिस किया, तो उन्होंने सोचा कि यार हम फिल्मों के जरिए भी लोगों तक सोशल अवेयरनेस की बातें फैला सकते हैं। नॉर्मली ट्रेडिशनल तरीके से अवेयरनेस फैलाई जाती है, लेकिन होता क्या है कि लोग अवॉइड कर देती है। लेकिन यही आपका अगर कोई फेवरेट स्टार, फेवरेट हीरो आपको एक बड़ी स्क्रीन पर आकर समझाए कि यार ऐसा नहीं करना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, या फिर फिल्मों के जरिए कुछ ऐसा दिखाया जाए कि जो फिल्म का जो हीरो है वो कुछ बुरी संगत में फंस गया था, फिर वो सुधर गया, फिर उसके लाइफ में ऐसा चेंज आया, तो उससे लोग जल्दी समझ जाते हैं। तो यही एक रीजन है कि फिल्में जो है entertainment के साथ सोशल अवेयरनेस के लिए भी बनाई जाने लगी। अब फिल्में बनने का तीसरा रीजन है मोटिवेशन। हम सब अपने लाइफ में कभी ना कभी किसी भी वजह से डिमोटिवेट हो जाते हैं, तो ऐसी भी सिचुएशन आ जाती है कि हम इतने डिमोटिवेट हो जाती है कि हम लाइफ जीना भी भूल जाते हैं या फिर लाइफ जीना छोड़ देते हैं। इसकी वजह से कई सारे सुसाइड्स भी होते हैं। मोटिवेट होने के लिए तो कई सारे और भी ऑप्शंस है, जैसे कि कई सारे मोटिवेशनल स्पीकर होते हैं या फिर कई सारे जो काउंसलर्स है वो भी काउंसिल करके आपको मोटिवेट करते हैं। लेकिन फिर भी मोटिवेशनल स्पीकर्स और काउंसलर की बात सुनना बोरिंग सा लगता है। लेकिन अगर कोई आपका फेवरेट स्टार आपको फिल्म के जरिए दिखाए कि यार जिंदगी में कैसे मोटिवेट होना है, या फिर फिल्मों के जरिए कुछ ऐसी स्टोरी दिखाई जाती है, फिल्म का जो हीरो है वो अपनी लाइफ में उतार चढ़ाव में फंस जाता है, कई बार वो डीमोटिवेट हो जाता है, लेकिन उससे भी उभर कर वो आ जाता है। ऐसे जो मोटिवेशन है ना वो समाज के लिए काफी अच्छे होते हैं। लोग कुछ टाइम के लिए ही सही, लेकिन मोटिवेट हो जाते हैं और ये अच्छी बात। अब तीसरा रीजन है फिल्में बनाने का और वो है बायोपिक्स। बायोपिक्स बनती है किसी बड़ी सोशल पर्सनालिटी के ऊपर, मतलब चाहे कोई नेता हो, अभिनेता हो, सिंगर हो, कोई सोशल वर्कर हो, उनके ऊपर बायोपिक्स बनाई जाती है। बायोपिक्स बनने का जो रीज़न है वो एक ही होता है कि लोगों को उनके बारे में जानने का एक मौका मिलता है कि उन्होंने अपने जीवन में क्या-क्या किया है। और ये बात थोड़ी सी अच्छी भी है कि जिसको हम इतना लेजेंडरी मानते हैं उन्होंने अपने लाइफ में क्या-क्या किया है उसको हम थोड़ा सा बारीकी से देखने को भी मिल जाता है। लेकिन इसके अंदर एक डार्क ट्रुथ भी होता है और वो ये है कि कई सारे जो बायोपिक्स है उनके अंदर जो भी कुछ दिखाया जाता है वो कई बार झूठ होता है। साइकोलॉजी के अनुसार हर इंसान के अंदर है ना दो पर्सनालिटी होती है, गुड और बैड। कोई भी जो व्यक्ति है वो हंड्रेड परसेंट गुड नहीं होता और हंड्रेड परसेंट बैड भी नहीं होता। इसलिए बायोपिक्स के ऊपर मेरा जो ओपिनियन है वो थोड़ा सा मिक्स है। अब हम बात करते हैं एक आखिरी रीजन का जो बायोपिक से ही थोड़ा सा कनेक्टेड है और वो है propoganda movies. और आजकल ये ट्रेंडिंग में है, खास करके इंडिया में। आपने बीते कुछ सालों के अंदर देखा होगा कई सारे जो मूवीज है ना वो propoganda टाइप की होती है और खास करके जो पॉलिटिकल propoganda है उसके तहत होती है। मतलब कुछ पॉलिटिकल पार्टी है इंडिया के अंदर, उनके जो कोई बड़े नेता होंगे उनके ऊपर कुछ बायोपिक्स लाई जाएगी, फिर उनके अंदर दिखाया जाएगा कि उनकी पार्टी कितनी अच्छी है, कितनी श्रेष्ठ है, या फिर इन्होंने अपनी ज़िंदगी में क्या-क्या झंडे गाड़े हैं। लेकिन भाई उसके अंदर वही बात होती है कि कई बार झूठ फैलाया जाता है फिल्मों के जरिए और थोड़ा सा propoganda भी फैलाया जाता है। propoganda टाइप की मूवीज ये इलेक्शन से पहले ही रिलीज हो जाती है। आपने देखा होगा कई सारे जो इलेक्शंस आते हैं, चाहे वो असेंबली के हो या फिर पार्लियामेंट के हो, तो उनका जो इलेक्शन आता है तो उसके पहले ही ऐसी कई सारी फिल्में आएगी। वो बात अलग है कि लोग इनको ज़्यादा देखना पसंद नहीं करते। स्टार्टिंग में लोग इनकी फिल्में देखने के लिए जाते थे, बाद में लोगों को पता चलेगा ये तो सिर्फ एक propoganda है, तो लोग अपना खुद का पैसा खर्चा करके वो पॉलिटिकल फिल्में देखने के लिए बिल्कुल भी नहीं जाते। अगर एग्जाम्पल की बात करेंगे, मनमोहन सिंह के ऊपर फिल्म बनी है, प्रधानमंत्री मोदी जी है उनके ऊपर भी फिल्म बनी है। इसके अलावा अगर हम इधर महाराष्ट्र की बात करेंगे तो बाला साहब ठाकरे के ऊपर भी फिल्म बनी है। अभी कुछ दिनों पहले धर्मवीर नाम की फिल्म आई जो कि शिवसेना के जो बड़े नेता थे आनंद दिघे, उनकी जो बायोपिक थी उनके ऊपर था। पहला पार्ट बायोपिक था, लेकिन सेकंड पार्ट जो है वो पूरा का पूरा propoganda था। अभी रिसेंटली एक एक नंबर नाम की मूवी आई, वो भी काफ़ी बढ़िया है, लेकिन वो इतना ज़्यादा propoganda टाइप की नहीं लगती, जिसके अंदर थोड़ा सा राज ठाकरे का कुछ सीन दिखाया गया है। हाँ, अभी थोड़ा सा पॉलिटिकल पार्टी इसका थोड़ा सा एडवांटेज लेने की कोशिश तो ज़रूर करेंगे।
तो ये सारी रीजंस के लिए फ़िल्में बनती है। अब मैं, मेरा एक ओपिनियन ऐसा रखना चाहता हूँ पब्लिक के सामने कि आपके सामने कोई भी ऐसी प्रोपोगंडा या फिर बायोपिक टाइप की मूवी आए ना तो उसको अवॉइड ही कर दो। वैसे लोग अवॉइड ही करते हैं, इसलिए प्रधानमंत्री के ऊपर जो बनी फ़िल्म है जिसके अंदर विवेक ओबेरॉय ने लीडर रोल प्ले किया था, क्या हुआ उसका, कब आई कब चली गई कुछ मालूम नहीं। मनमोहन सिंह के ऊपर भी फ़िल्म आई थी, वो भी कब आई कब गई किसी को कुछ मालूम नहीं। हाँ, इधर थोड़ा सा धर्मवीर और बाला साहब ठाकरे की फ़िल्म थोड़ी बहुत तो चल गई, लेकिन इतनी भी नहीं चली जितनी वो चलनी चाहिए थी। आयो आज का जो ये एंटिक वीडियो है फ़िल्मों के ऊपर, ये आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ यार मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली मेरे वीडियो का इंतजार कीजिए और मेरे कमेंट सेक्शन में आकर मुझे बताइए आपको और ऐसी किन चीज़ों के ऊपर वीडियो चाहिए। धन्यवाद।